नमस्कार, मैं हूँ प्रियंका। शंखनाद हिंदी समाचार में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर।
साठ हजार यात्रियों को सुविधा देने का लक्ष्य, चंद्रपुर वासियों को मिलेगी शिवाई। 178 नई ई बसों को मिली मंजूरी, चार्जिंग स्टेशन स्थापित करने की कार्रवाई शुरू, एक चार्ज पर 300 किलोमीटर का सफर। राज्य परिवहन निगम की बसों की हालत बेहद खराब है, इसीलिए पुरानी बसों की जगह नई एसटी बसों की मंजूरी का प्रस्ताव एक साल पहले राज्य सरकार को भेजा गया था। इसमें राज्य परिवहन मंडल का चंद्रपुर डिपो भी शामिल है। चंद्रपुर वासियों को 6 महीने पहले 40 नई साधारण बसें मिली थीं। अब इसमें 178 बसें और जुड़ जाएंगी। इलेक्ट्रिक बसों का इंतजार जल्द ही खत्म होगा। निगम 5300 बस लीज पर दे रहा है। इसका नाम शिवाई रखा जाएगा। इससे शिवशाही के बाद यात्री शिवाई में आराम से सफर कर सकेंगे। संभागीय परिवहन अधिकारी पुरूषोत्तम व्यवहारे ने इस संदर्भ में जानकारी दी। वर्तमान में जिले में 248 बसें सेवा दे रही हैं, जिसमें 178 ई बसें शामिल की जाएंगी, जिससे ईंधन की बचत होगी और वर्तमान में प्रति किलोमीटर ईंधन की लागत 20 रुपए है। इससे यात्रियों को तो फायदा होगा ही, पर्यावरण को भी फायदा होगा। ई बसों के लिए जरूरी चार्जिंग स्टेशन फिलहाल 300 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए लगाए जा रहे हैं। 9 मीटर की बस 200 किलोमीटर चलेगी, इसलिए बसें जिले के बाहर भी जाएंगी। चार्जिंग दूसरे छोर पर भी की जाएगी। उदाहरण के लिए चंद्रपुर से नागपुर या अमरावती जाने के बाद इसे वहां चार्ज किया जाएगा और फिर वहां से चंद्रपुर के लिए वापस निकलेगी। जिले में ई बस का संचालन दिसंबर से शुरू होने की संभावना है। एक बार चार्ज होने पर ये बस 300 किलोमीटर का सफर तय करेगी, जिससे जिले के अंदर और बाहर ऐसी बसें चलेंगी। चूँकि बस सेवा सामान्य बस से अलग है, इसलिए उस बस के रखरखाव के लिए एक अलग कार्यशाला तैयार की जा रही है। खासकर आपूर्तिकर्ता इन बसों का रखरखाव करेगा। चंद्रपुर डिपो की विभाग नियंत्रक स्मिता सुतवाने ने कहा कि चंद्रपुर संभाग में उपलब्ध दो सौ उनसठ बसें और 810 चालक वाहक की योजना बनाकर प्रतिदिन अस्सी हजार किलोमीटर बसें चलाकर लगभग साठ हजार यात्रियों और छात्रों को सुरक्षित और लागत प्रभावी परिवहन सुविधा प्रदान की जा रही है।
आज के हिंदी समाचार में बस इतना ही। फिर मिलेंगे देश भर में घटित अहम खबरों के साथ।